दिपावले के लिए दिए मार्किट से हर कोई लेकर आता है तो क्यों ना इस बार कुछ दिए हम लोग घर पर बना कर तयार करें तो चलिए फ्रेंड्स इन दिपाव को बनाना शुरू करते हैं हेलो माई यूट्यूब फैमली कैसे हो आप सब एक बार फिर से आप लोगों का चैनल भी पादिल से पर वेलकम है यह दिपाव बनाने के लिए मैंने वाटर कलर लिये हैं आप कलर अपनी इच्छा से कोई मर्ची ले सकते हो और साथ में लेंगे कुछ डिस्परजल चमच अब इन चमच के उपर हमें कलर करना है तो पहले मैं करूँगी रेड और वाइट स्पार्कल का कलर इनके उपर यह रेड चमच त्यार है अब करते हैं ग्रीन और गॉल्डन स्पार्कल से कलर इनके उपर और यह ग्रीन कलर के चमच भी तयार है और अब करेंगे कॉपर कलर तो फ्रेंड्स मैंने तेरा तेरा पीस तयार किये हैं चमच के आपको जितना बड़ा दीपक बनाना हो उसे इसाब से आप पने चमच त्यार कर सकते हो और यह हमारी कॉपर चमच भी तयार है अब हमें लेना है एक पेपर और इसके उपर हमें राउंड में निशान लगा लेने हैं मैंने यह राउंड सेटर से साइड में दो इज तक बनाया है आपको जितना बड़ा दीपक बनाना हो उसे साब से आप अजबता राउंड बना कर तयार कर सकते हो अब यह जो मैं तीन सरकल बना कर त्यार करूँगी इनके बीच में भी दो दो इंच का स्पेस रहेगा तो ये सरकल मैंने बना कर तयार कर लिये हैं और अब हमें इनकी कटिंग कर लेनी है और ये मैंने इसकी कटिंग करके से तयार कर लिया है चलिए अब जो चमच है उनकी भी कटिंग कर लेते हैं तो चम्मच को यहां से किनारे से कटिंग कर लेना है, यह देखिए इस तरीके से, या फिर आप इन्हें अपने हाग से भी तरह से क्राय कर सकते हैं, अब यह जो सरकल बना कर तयार किया है, इसके अंदर की तरफ हमें गुलूगन लगानी है, और इस तरह से चम्मच को चिपका देना है, तो थोड़ी थोड़ी गुलूगन लगाते जाए और यह चम्मच चिपकाते जाए, तो इस तरह से एक राउंड बना कर तयार कर लीजिए एक राउंड हमने कम्प्लीट कर लिया है अब इसके अंदर की साइड सेम तरीके से हमेचा मच लगा देनी है यह सेम तरीके से हमेरा चमच चिपका देनी है और उसके बाद में सेम तरीके से हमें कोपर चमच भी चिपका देनी है अब यह हमारे तीनों पीश तयार हो चुके हैं इनके उपर लगाएंगे मोटी तो अंदर वाली जो चमच है इसके उपर अंदर की साइड पहले थोड़ी से गलूबल लगाएंगे और फिर इसके उपर हम लग मोटी चिपका देंगे तो सेम तरीके से हमारे जो तीनों फिलोवर वने हैं इनके अंदर मोटी चिपका देने हैं अब जो बाहर की साइड चमच है उसके उपर किनारे पे अगलूगल लगाईए और वहाँ पर मोटी चिपका देजे यह देखिए इस तरीके से हम ये दोनों पीस भी तयार कर लेंगे अब इनके उपर हम लोग दीपक लगा देंगे और उने जलाएंगे तो यह देखिए पहले मैंने लगाए हैं इनके उपर कलरकूल दीपक और सैकिंड मैंने एक छोटी गिलास के अंदर पहले मोती डाल लिये हैं फिर इसमें डालेंगे पानी और इसके उपर रखेंगे पानी वाला दीपक और यह इनके सेंडर में चिपका देंगे तो गुलूगन की हल्थ से हमें इनके चिपका देना है और हमारे यह दीपक भी बन कर तयार है यह दिखने में काफी खुल सुर्थ लगते हैं और इन्हें बनाना काफी असान भी है तो अगर आप लोगों को मेरी चैनल की वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सस्क्राब कर लीची और पास में जो बैल आइकन का बटन है उसमें आल पे क्लिक कर दिजे ताकि जब भी कोई नई वीडियो डालो तो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों सबसे पहले मिले ओकी फ्रेंड सब मैं चलती हूँ आप लोगों से फिर मुलाकात होंगे एक लिए वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड हैप्पी दिवाली